हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही टेस्टी आलू बोंडे की रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जो आप घर पे आसानी से बना सकते हैं और बनाने का सबसे आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है ये आलू बोंडे की रेसिपी। चलिए हम देख लेते हैं ये कैसे बनता है। तो ये तीन आलू बड़े साइज़ का मैं ली थी, उसे बॉयल करके और मैश कर ली हूँ। इसे पूरी तरह से मैश नहीं करना है, थोड़े थोड़े आलू के चंक्स इसमें रहने चाहिए, तभी आलू बोंडे के टेस्ट ज़्यादा बढ़ जाता है। और पैन में मैं डाली हूँ एक छोटा चम्मच तेल। तेल ज़्यादा नहीं डालिएगा, बस एक छोटा चम्मच तेल डाली हूँ। तेल जब गर्म हो गया था फिर मैं इसमें hing डाल दी हूँ। hing डालने के बाद मैं इसमें डाली हूँ राई दाना, थोड़ा सा डाली हूँ राई दाना, थोड़ा सा खड़ा जीरा और कुटी हुई धनिया डाली हूँ। जो खड़ा धनिया मसाले वाले आता है ना, उसे मैं कूट के डाली हूँ। सभी कुछ थोड़े थोड़े क्वांटिटी में डाल के उसे क्रैकर करना है। जब ये क्रैकर हो जाएँगे बहुत अच्छे से, उसके बाद इसमें हम डाले हैं तीन हरी मिर्च और आधा इंच टुकड़ा अदरक का, उसे बहुत अच्छे से कूट के और फिर इसमें डाल के उसकी भुनाई करनी है। जब अदरक और हरी मिर्च भुन जाए फिर इसमें थोड़ा सा डालिए chilli flakes और उसमें जाएगा आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर आधा छोटा चम्मच और थोड़ा सा कलर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। इन सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए, भुनिए। सभी कुछ बहुत अच्छे से भुन जाने के बाद इसमें डाल दीजिए आप आलू मैश किया हुआ। आलू डालने के बाद मैं साथ ही साथ डालूँगी नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैं आधा छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ और कटी हुई हरी धनिया डाल रही हूँ, धनिया की पत्ती। और इन सभी को डालने के बाद बहुत अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो उसकी जगह पे आप नींबू का रस भी डाल सकती हैं। तो अब इन सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर ली हूँ फ्रेंड्स। अब गैस का फ्लेम मैं ऑफ़ कर दूँगी और ठंडा होने के लिए रख दूँगी। अच्छी तरीके से जब ठंडा हो जाएगा, देखिए फ्रेंड्स ये अच्छी तरीके से ठंडा हो गया है। फिर मैं इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाऊंगी। बॉल्स आप अपने हिसाब से बनाइएगा, बड़ा छोटा आपको जैसा भी बनाना हो वैसा बनाइएगा। मैं बहुत बड़ा नहीं बनाई हूँ, बस यही साइज़ में रखी हूँ बोंडे के लिए। दूसरी तरफ ये आधा कप के करीब है बेसन और बेसन में जाएगा स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने के बाद डाल रही हूँ हल्दी। हल्दी डालने के बाद डालूँगी chilli flakes. छोड़ थोड़ा थोड़ा मैं डाल रही हूँ सभी कुछ। उसके बाद जाएगा ajwain, हाथों से क्रश कर लीजिएगा, फिर ajwain डालिएगा, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। लास्ट में मैं एक चुटकी के करीब डाल रही हूँ beking soda.
अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे मिक्स करना है, एक ही बार ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा वरना ये बहुत अच्छे से मिक्स नहीं होगा। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और इसे मिक्स कीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद ही हम इसे बोंडे को बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से ये मिक्स हो गया है। बस ऐसे ही होनी चाहिए, एक भी गुलठी नहीं होनी चाहिए इसमें। मुझे पानी कम लग रहा था, मैं थोड़ा सा पानी और ऐड की हूँ। और ये देखिए मैं लगातार चलाते हुए इसे फेंट रही हूँ। ये बहुत अच्छे से फिट जाएगा फ्रेंड्स। देखिए एक भी इसमें लम्स नज़र नहीं आ रहे हैं। बेसन जितना ही अच्छा फिटेगा बोंडे उतने ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे और दिखने में भी अच्छे लगेंगे और हल्के भी बनेंगे। तो इधर बहुत अच्छे से बेसन फिट गया है। फिर मैं इसमें एक बॉल्स डाली हूँ आलू का और ऐसे बेसन से बहुत अच्छे से पोर कर ले रही हूँ। फिर मैं गरम oil में डालूँगी। oil बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम गर्म होना चाहिए और मीडियम टू लो फ्लेम पे ही इसे फ्राई भी करनी है। बोंडे को डालने के बाद तुरंत इसे पलटिएगा नहीं, ये खुद ही अपने आप तैरने लगेगा oil में। फिर आप इसे पलट दीजिएगा और उलट पलट करके हल्का सा कलर चेंज आने तक इसे आप फ्राई कर लीजिएगा। तो ये अच्छा सा कलर आ गया है। इससे ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है बोंडे का। इससे ज़्यादा डार्क कलर हो जाएगा बोंडे का तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। एक बैच मैं इसे निकाल ले रही हूँ। इसी तरीके से मैंने सारे बोंडे को फ्राई कर लिया फ्रेंड्स। और मैं इस, इसके साथ हरी मिर्ची भी फ्राई की हूँ। ऊपर से चाट मसाला स्प्रिंकल करके सर्व कीजिएगा या हरी चटनी के साथ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ही मज़े का बनता है। फटाफट से आप घर पे बना सकते हैं। तो आपको आलू बोंडे की रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए।